Kumbh rashi के जो kumbh rashi के जातक हैं, आज आपके शुभ और मांगलिक कार्य होने की संभावना बन रही है। परिस्थिति अनुकूल है, माता पिता का सुख मिलेगा। रियल एस्टेट प्रॉपर्टी में अगर पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए काफ़ी लाभप्रद रहेगा। एकेडमिक करियर आपका अच्छा होगा। भाई बहन के लिए रोजी रोजगार के लिए ठीक है, रोजी रोजगार के अवसर मिलेंगे और उनके लिए रोजगार के क्षेत्र से बड़ा धन लाभ होगा और उनकी व्यापार से उनकी स्थिति अच्छी होगी, समृद्धि बढ़ेगी और उनकी जो परेशानियां दूर होगी, आर्थिक स्थिति धीरे धीरे मजबूत होगी। नए व्यापार से आज आपको लाभ मिलेगा, नए व्यापार करने का अवसर मिलेगा। विद्यार्थियों और खिलाड़ियों के लिए यह समय सर्वोत्तम चल रहा है। सावधानी क्या बरतनी है? जल्दबाजी में निर्णय लेने से आपको नुकसान हो सकता है, इसलिए जल्दबाजी में कोई भी निर्णय न लें। उपाय क्या करना है? काला कपड़ा दान करें। और आज आपके लिए शुभ अंक है छः, शुभ रंग है हरा, लक मीटर सात, हरे कृष्ण। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, कौन सा तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, चंद्रोदय कब होगा, चंद्रास्त कब होगा, सारी बातें हम आपको बताएंगे। आज का महामंत्र भी बताएंगे कि महामंत्र का जप कैसे करेंगे, जप करने से आपको क्या लाभ मिलेगा। बारह राशियों के भी बारे में विस्तार से बताएंगे। कौन विदेश जाएगा, किसके शिक्षा दीक्षा विदेश में होगी, कौन भारतीय प्रशासनिक सेवा में जाएगा, कौन सेना में जाएगा, किसको व्यापार से धन लाभ होगा, किसकी राजनीतिक स्थिति अच्छी होगी, कौन किताब लिखेगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन साहित्यकार बनेगा, कौन फिल्म बनाएगा, ये सारी बातें बताएंगे। किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग का प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतनी है और उपाय क्या करना है। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा और दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है सात june 2024, दिन है शुक्रवार। सूर्योदय हो चुका है सवेरे पाँच बज के बाईस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को सात बज के सत्रह मिनट पर। आज चंद्रमा रहेगा वृष राशि में, मृगशिरा नक्षत्र है, शुक्ल पक्ष है, शूल योग है और आज का जो शुभ मुहूर्त है वह ग्यारह बज के बावन मिनट से लेकर बारह बज के सैंतालीस मिनट तक रहेगा। राहु काल है प्रातः दस बज के पैंतीस मिनट से लेकर बारह बज के बीस मिनट दोपहर तक रहेगा। पश्चिम दिशा का दिशा शूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि चंद्रमा है वृष राशि में, वृष राशि में चंद्रमा उच्च का मानते हैं, तो आज जिनका वृष राशि है उनके लिए आज का दिन बहुत अच्छा। आप अपनी जो प्लानिंग है, योजना है, उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। अपनी पूरी ऊर्जा का सदुपयोग करिए, आज आपको बड़ी सफलता मिलेगी, मान सम्मान मिलेगा, पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी और आप जो भी प्लान करेंगे उसमें इच्छित सफलता मिलने का योग बन रहा है। दूसरी बात का ध्यान रखना है कि राहु काल में कोई काम नहीं करना है, नहीं तो काम होते होते रह जाएगा। शुभ मुहूर्त में किया गया कार्य आपके लिए लाभप्रद होगा, तो कोई भी काम करे तो शुभ मुहूर्त में करिए, वो आपके लिए काफ़ी फायदेमंद होगा। दूसरी बात का ध्यान रखना है कि कि दिशाशूल में यात्रा नहीं करनी है। अगर दिशाशूल में आप यात्रा करना ही चाहते हैं और आपका यात्रा पूरे निर्धारित है तो आप क्या करें कि एक दिन पूर्व शुभ मुहूर्त में प्रस्थान निकाल के तब यात्रा करें, आपका यात्रा आनंददायक हो जाएगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र के। आज का महामंत्र है श्रीम ह्रीम क्लीम ऐं कमलवासिन्यै स्वाहा। यह जो महामंत्र है जगत के अधिष्ठात्री देवी माता लक्ष्मी जी का है। माता लक्ष्मी जी का यह मंत्र अगर आप नियमित जप करते हैं कमलगट्टे के माले से, श्वेत रंग का वस्त्र धारण करके, तो निश्चित रूप से आपकी माली हालत अच्छी होगी, उत्तरोत्तर आपका विकास होगा, ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी, आपके परिवार पर माता लक्ष्मी जी की कृपा बरसेगी। तो आप कम से कम एक माला, तीन माला नियमित इस मंत्र का अगर जप करते हैं तो आपके लिए फायदेमंद होगा।